जगदीब धनकड 72 वर्ष के हैं, रावल गांधी 33 वर्ष के हैं, जगदीब धनकड से 19 साल चोटे जगदीब धनकड कल्याड बेनर्जी से भी 6 साल बड़े हैं, राजनिती छोड़िये बारतिय समाज के संसकारों में भी अपने से भुजुर्गों की ऐसे खिल्ली उडाने को गलत माना जाता है, उपराश्ट पती जगदीब धनकड की मिमिक्री करने पर घिरे टीमसी सांसद, दिल्ली पुलिस ने केस दर्जिकर जास सुरू कर दी है, मंगलवार को निलंबि सांसदों के संसद बवन पर धरने के द परिसर में की थी, इस मिमिक्री का राउल गांदी ने वीडियो भी बनाया था, संसद परिसर में अपनी मिमिक्री किये जाने पर उपराश्ट पती जगदीब धनकड ने राज्यसबा में गहरी नाराजगी भी जताई थी, और कहा था कि ऐसे लोगों को सत बुद्धी आये, अब जानकारी ये मिल रहे है कि दिल्ली पुलिस ने जगदीब धनकड की मिमिक्री किये जाने के मामले में FIR दर्जी किया है, इसे से TMC सांसद कल्यार बेनर जी की दिक्कत बढ़ सकती है, TMC सांसद के किलाब अभिसे गोतम नाम के वकिल ने पुलिस में सिकायत की थी, इस स संसद बर उपराश्ट पती की अपमान का आरोप लगाया है, उस बारे में दर्ज केस को नई दिल्ली जिले के पुलिस को भेजा गया है, सिकायत की जांच की जा रही है, कल्यार बेनर जी की दिक्कत इसलिए बढ़ सकती है, क्योंकि उन्होंने संसद के बाहर उपराश्ट पती की मिमिक्री की, अगर यह मिमिक्री कल्यार बेनर जी ने संसद के भीतर की होती, तो उनके खिलाप केस दर्ज नहीं हो सकता था, पुलिस ने अभी ये नहीं बताया है कि कल्यार बेनर जी के खिलाप किन धाराओं में उसने केस दर्ज किया है, दरसल हुआ ये था कि लोक राउल गांदी ने मोबाइल से वीडियो भी बनाया था। उपराश्ट पती जगदिव धनकर्ण ने इस बारे में कहा था कि उन्होंने टीवी पर देखा कि सांसत मिमिक्री कर रहे हैं। एक टीवी चैनल पर देखा है। गिरावट की कोई हद नहीं है। गिरावट की कोई हद नहीं है। आपके बड़े नेता, एक सांसत के ऐस सांसत ये विवार को वीडियो कर रहे थे। आपसे भी बहुत बड़े नेता हूँ। मैं तो यही कह सकता हूँ, सद बुद्धी आए। कुछ तो सीमा होती होगी। कुछ जगह तो बक्षो। कुछ जगह तो बक्षो।